एडवांटा यूपियल समू का बीज बरांड है यूपियल बीश्व की पांच भी सबसे वड़ी एग्रो केमिकल कमपनी है हम पहली भारती बहुराश्टी बीज कमपनी है और 68 से ज्यादा देशों में हमारी उपस्तिती है एडवांटा सोध केंदरी बीज कमपनी है जो नित नवीन एवं उच क्वालिटी के बीज किसानों को उपलब्द कराती है हमारी परमुख फसले हैं हैवरेट धान, मक्का, सरसो, सुर्जमुखी, जौर, भाजरा, सबजी एवं ठरी चारा की फसले यह फसल 135 दिनों का होता है और यह तैयार हो चुका है किसी भी फसल के पैदावार बढ़ाने वाले इसके जो परमुख कारक होते हैं वो तीन परमुख कारक होते हैं जिसमें पहला कारक जड़ है दूसरा तना और तीसरा बाली बाईयों अब चलते हैं अपने पहले कारकियों एडवांटा हैवरेट ध खेत में खायत पदार देते हैं उसका भरपूर अवसोशित करके पोधे को मजबूत हरा बरा रखता है दूसरा फाइदा आपको यहां मिलता है कि धान गिरता नहीं है और तीसरा फाइदा है जड़ मजबूत होने से इसमें आने वाले कल्ले बालियां पुष्ट दाने पुष सब्सकेरे यह सब्सक्राइब कर दाने पीएडमोर है एक पोदे में आपको साथ कल्ले के अंतर हो रहा है तो आप अनुमाल लघा सकते हमारे उपस में कितना अंतर हो ब्लम के भीक रहा है वैक एक रम क्रिक अर्व पोदे होते हैं और आपका एक पोदे में साथ कल्ले का अंतर हो रहा है तो आपके उपज में कितना अंतर होगा किसान भाईयो आई चलते हम अपने तीसरे कारक की ओर एडवांटा के हैवरेट धान में होसत दानों की संख्या 305 है यह यह एन्न में होसत दानों की संख्या 280 है इसमें बाली की लंबाई 10 इंच है एडवांटा के हैवरेट धान में यह दूसरे में 9 इंच का है ये किंच का बाली की लंबाई भी फरक है लेकिन दानों में 25 दाने का अंतर आ रहा है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि एडवांटा का PSC 87 पलस लगा के हमको क्या फाइदा मिलेगा और कितने उपज का अंतर मिलेगा अभी आप भी देख सकते हैं इन्हें का कि इसमें दाने की संख्या अधिक है बाली की लंबाई अधिक है पोधे गिरते नहीं है आप अपने किसान भाईयों को अपने पलोड पे लाएं और दिखाए अगर उन्हें अच्छे लगे तो एगले सीजन में इनकी भुआई करें इसका बाली लंबा होता है दाना ज्यादा होता है पोधा इसका गिरता नहीं और ना इसमें किसी तरह का बिमारिया है और हम 4-5 साल से लगा रहे हैं इसमें हम लोग किसान खुष है और बराबर इसको अमरत लगाएंगा पिछले साल पी एसी सतासी चवाल इस पलस लगाए थे एक एकड़ में उसमें उनको तीस कुन पर धान उपज पाया और ना इसी किसी तरह कब इसमें विमारी था जा और ने किस कम खर्चा में हमरा उपज हो गया है और किसान में से कहते हैं कि ज्यादा स फिर इंसाल लगबग दूआ कड़के लगबग लगाएंगे ताकि इससे हमरे कम खर्चा में ज्यादा उपज पाते हैं और किसान में ऐसे कहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा इसको लगाएं पंता कड़ान 87, 47 पलस हम लगाएं थे तीन एकड में उसमें एक एकड में उबज हुआ 31 किंटल पैदा हुआ इन साल लगाने वाला है हम लोग 5 एकड में उसमें को रोग पाप नहीं हुआ चावल खाने में भी बहुत अच्छा है